496 से दिया था ना हमने। चलिए, more than 7000 people died within a matter of days when toxic gas leaked from है इन, तो इन हो जाएगा। भोपाल में एक रात में 7000 से अधिक लोगों की मृत्यु हो गई जब एक जहरीली गैस क्या है, लीक हो गई। The leak began late at night. Leak, ये जो लीक है कब शुरू हुई? देर रात को। कब शुरू हुई? देर रात को। And dash for several hours. अब एंड के दोनों तरफ स्ट्रक्चर क्या होता है? सेम। तो इधर है बिगैन वर्ब का दूसरा रूप, तो वहां पे भी क्या चाहिए? वर्ब का दूसरा रूप। कंटिन्यूड होगा, शुरू हुआ और कई घंटों तक चलता रहा, किसी को पता नहीं चला। अननोटिस्ड मतलब किसी का ध्यान ही नहीं गया। Since then dash to the toxics. Option देखिए तो एक्सपोजर के बाद क्या है? ठीक है, एक्सपोजर हो जाएगा। Exposure to the toxin, exposure समझते हैं? हट जाना नहीं, ध्यान देना, मीनिंग समझाते हैं। जैसे सूरज है, ठीक है, आप धूप में निकल गए और आपने मेरे जैसे कपड़े पहन रखे हैं, तो आपका एक्सपोजर कम है या ज्यादा? कम है। सिर्फ चेहरे पे धूप लग रही है और दोनों हथेलियों को धूप लग रही है, इतनी ही ना। लेकिन अगर हम हाफ शर्ट पहन ले तो मेरा एक्सपोजर क्या हो जाएगा? बढ़ जाएगा। तो आप किसी चीज के कितने प्रभाव में है उसको भी क्या कहते हैं? एक्सपोजर। तो जहरीली गैस निकले और जहरीली गैस के प्रभाव में लोग आ गए, यानी काफी देर तक उसको सांस में लोगों ने लिया। रिजल्टेड इन इन्यूमरेबल डेथ, इसके कारण मतलब कई सारे लोग मारे गए, इतने मारे गए जिनको आप गिन नहीं सकते। Many more are sick and dash to live, forced है 499 में, फोर्स्ड स्ट्रगलिंग हो जाएगा। बाकी जो जिंदा बच गए वो सामान्य जिंदगी जीने के लिए स्ट्रगल कर रहे हैं, मतलब नॉर्मल आदमी की तरह जी नहीं पा रहे हैं। जैसे मान लो कि तुम हो, अब तुम्हारा किसी तरह से किसी बीमारी में एक आंख चली जाए और एक पैर से तुम चलने में नाकाम हो जाओ, तो तुम्हारी जिंदगी पहले जैसी रह जाएगी या अब जीने में थोड़ा स्ट्रगल होगा? स्ट्रगल होगा, वही हुआ। Despite trying to get dash for the disaster, compensation है, लोगों ने प्रयास किया कि भैया ये जो हमारे साथ दुर्घटना हुई है तो हमको क्या मिलना चाहिए, मुआवजा मिलना चाहिए, लेकिन उनको कंपनसेशन देने का प्रयास नहीं हुआ। The company involve, जो कंपनी इसमें शामिल थी, यूनियन कार्बाइड, उसका नाम क्या था? Union Carbide, has publicly डिनाइड है, क्या हो गया बाबू? है? जल्दी जाओ, सामने है। Has publicly denied all responsibility, उन्होंने पब्लिकली बोला भैया हमारी कोई गलती नहीं थी। No one till date has been held responsible, आज तक, आज तक मतलब आज कितनी तारीख है? 22 फरवरी 2024 तक किसी को भी इसके लिए उत्तरदायी नहीं ठहराया गया कि फलाना की गलती थी। Was it the dash of the machinery failure है 503 में, कोई मशीन खराब हो गई थी या आदमी की गलती थी। मेनी क्वेश्चंस रिमेन अनआंसर्ड है 504 में, अनुत्तरित यानी इन प्रश्नों का उत्तर आज तक नहीं मिला है। The investigation has been dealt with a very dash manner, लापरवाही से इन्वेस्टिगेशन हुई है, तो लापरवाही वाला क्या क्या है शब्द ऑप्शन में? हाँ, कॉलस हो जाएगा, ठीक है। कॉलस का मतलब क्या होता है? लापरवाही। चलिए बना लिया, कितना सही कितना गलत? 5 सही 5 गलत, कोई दिक्कत नहीं। कल बना लेंगे हम लोग 500, इसमें 25 क्वेश्चन है वही तो। चलिए 506 से 510 वाला बना लेंगे बाबू, 506 से 510, ठीक है। क्या हुआ? वो लिखा हुआ है, मतलब वो नया सेक्शन है, उस सेक्शन में पहला क्वेश्चन बना लेंगे।